एग्जाम्पल है आपका 1.9, NCERT की जो बुक है ये क्वेश्चन मिलेगा आपको पेज नंबर 25 पे। Two charges plus minus 10 micro coulomb are place 5 mm apart, determine the electric field. पहली वाले डायग्राम में जो point P है वहाँ पे आपको 15 सेंटीमीटर अवे निकालना है और ये सेकंड वाले में आपको 15 सेंटीमीटर फ्रॉम, अ, Q पे निकालना है फ्रॉम point O से। तो पहले हम यहाँ पे एक एक करके देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे बच्चों आपको ये डायग्राम दे रखा है, थोड़ा सा डायग्राम आपको समझ में नहीं आएगा तो इसके लिए मैं यहाँ पे आपको एक फेयर डायग्राम बना के दिखाता हूँ। सबसे पहले हम यहाँ पे जो पार्ट करेंगे वो ये ए वाला पार्ट सॉल्व करेंगे, उसके बाद हम बी वाला करेंगे। तो ए वाले पार्ट का मैं डायग्राम आपको बता देता हूँ क्या दे रखा है बच्चों। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ए और बी दोनों पे एक पे माइनस चार्ज और एक पे प्लस चार्ज रखा है, वो भी इक्वल है 10 माइक्रोकूलम, और दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है वो कितनी है, 5 mm है। तो ये वही डायग्राम को मैंने थोड़ा अपने तरीके से बना दिया ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो ये दो चार्ज हो गए माइनस टेन और प्लस टेन, और एक दूसरे से कितनी डिस्टेंस पर है, 5 mm पे। अब यहाँ पे इस डायग्राम में देखिए तो ये मिड पॉइंट जो O है इन दोनों का, वहाँ से कितने 15 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे एक point P है, जहाँ पे हमें क्या फाइंड आउट करना है, electric field पता करना है। तो हमने यहाँ पे क्या करा, जो डायग्राम दे रखा था उसको थोड़ा उसको एक्सपेंड रूप में कर लिया। तो यहाँ पे आपको सेंटर से डिस्टेंस दे रखी है और उस पर point P दे रखा है, यहाँ पे ही हमें क्या निकालना है, electric field find out करना है। तो यहाँ अभी हमने कुछ नहीं करा है, सिर्फ इस डायग्राम को हमने समझा है कि ये क्या चीज़ है। अब देखिए बच्चों, यहाँ पे ये आपने पढ़ा होगा इलेक्ट्रिक dipole. इलेक्ट्रिक dipole क्या होता है, if we place two opposite and equal charge at a small distance, जिसको हम टू ए कहते हैं, तो ये एक सिस्टम बन जाता है हमारा dipole. और dipole सिस्टम बनने के बाद dipole जब मूवमेंट निकालते हैं तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, Q इंटू टू ए। तो ये जो फॉर्मूले यूज होने वाले हैं मैंने यहाँ पे लिख रखे हैं, तो एक बार थोड़ा सा फॉर्मूले को भी समझ लेते हैं। तो इलेक्ट्रिक dipole मोमेंट का फॉर्मूला P बराबर Q इंटू टू ए होता है, P electric dipole, Q charge और टू ए के हमारी जो दोनों चार्ज की बीच की डिस्टेंस होती है उसे लेंथ बोलते हैं। अब देखिए यहाँ पे electric field दो केस में निकालेंगे हम, एक एक्सियल में, तो ये हमारी पोजीशन एक्सियल वाली है। एक्सियल में क्या होता है, जिधर ये dipole रखा होता है उसी की एक्सिस में अगर हमें निकालना हो तो हम क्या बोलते हैं, एक्सियल। और एक्सियल के लिए फॉर्मूला हमारे पास होता है E is equal to one upon four pi epsilon naught Two P upon R cube. और अगर इक्वेटोरियल निकालना है तो इस फॉर्मूले का यूज़ करेंगे। फिलहाल अभी हमारा जो पहला वाला डायग्राम है ये पूरी तरह से हमारा क्या बन रहा है, एक dipole बन रहा है, और किस पोजीशन में ये बन रहा है electric field निकालने के लिए, एक्सियल। तो अब हम पहले देख भी लेते हैं हमारे पास गिवन क्या है, चार्ज है Q, चाहे ये वाला Q लिखे चाहे ये Q, electric field में माइनस प्लस कोई नहीं लगाते, सिर्फ मैग्नीट्यूड लेते हैं। तो मैग्नीट्यूड में टेन माइक्रोकुलाम लिया, माइक्रोकुलाम को जब कुलाम में कन्वर्ट करते हैं तो किससे मल्टीप्लाई करते हैं, टेन की पावर माइनस सिक्स से। और फिर आपको इनकी बीच की डिस्टेंस दे रखी है, बीच की डिस्टेंस को हम लिखेंगे बच्चों किससे, टू ए से, जो dipole की लेंथ कहलाती है। और ये फाइव एम एम है, एम एम को हम बदल लेते हैं मीटर में, तो उसके लिए हम टेन की पावर माइनस थ्री से करेंगे मल्टीप्लाई। और फिर आपको यहाँ पे क्या दे रखा है, जहाँ पे आपको electric field फाइंड करना है वहाँ पे ये पॉइंट जो है वो मिड पॉइंट ओ से कितने डिस्टेंस पर है, 15 सेंटीमीटर। सेंटीमीटर को मीटर में करेंगे तो टेन की पावर माइनस टू से क्या करेंगे हम, मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये हमारे पास इतनी वैल्यू हो गई। अब हमें electric field निकालना है तो ये एक्सियल पोजीशन का हम डायरेक्ट फॉर्मूला जो हमारे पास लिखा हुआ है इसका हम यूटिलाइज करेंगे। तो यही फॉर्मूले को मैंने यहाँ पर लिख दिया है क्योंकि ये एक्सियल की कंडीशन बन रही है। अब हम इसकी वैल्यू लगा देते हैं। तो यहाँ पे ये आप जानते हैं इसकी कांस्टेंट की वैल्यू कितनी होती है, नाइन इंटू टेन की पावर नाइन टू। और P का फॉर्मूला होता है Q इंटू टू ए, तो P की जगह हमने Q इंटू टू ए लिखा और अभी R ऐसी रहने देते हैं। अब हम इसमें और भी वैल्यू लगा देते हैं किस किस की, Q की वैल्यू हमारे पास कितनी है, टेन इंटू टेन की power minus six, two A क्या है हमारे पास dipole की लेंथ जो कि कितनी है, फाइव इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, और आर जो डिस्टेंस है वो कितनी है, फिफ्टीन इंटू टेन की पावर माइनस टू। तो इस तरह से ये सब कैलकुलेट हो जाएगा। थोड़ा सा इसको मैं इजी करके दिखा देता हूँ किस तरीके से करा हमने। तो देखिए जितनी भी पावर है, पावर देखिए यहाँ पे टेन की पावर माइनस सिक्स और टेन की पावर माइनस थ्री, ये दोनों मिलके बन गया टेन की पावर माइनस नाइन, और नाइन से ये प्लस नाइन कट गया, और यहाँ पे पावर कितनी होगी, थ्री टू जा सिक्स, माइनस सिक्स होगी, माइनस सिक्स को जो ऊपर ले जाएंगे तो ऊपर ले जाके यहाँ पे कितना हो जाएगा, टेन की पावर बन जाएगी ये एट। किस तरीके से एट बनी है, ये फाइव और टू मिलके ये बन गया टेन, और एक टेन ये रहा तो टेन की पावर टू ऊपर हो गई, और माइनस सिक्स जब ऊपर जाएगी तो ये प्लस सिक्स हो जाएगी, तो ये पावर कितनी हो गई, टेन की पावर एट। अब नंबर कितने बचे ऊपर, केवल नाइन बचा, ये सब कैलकुलेट हो गया हमारा। और नीचे फिफ्टीन का जब हम क्यूब करेंगे, थ्री वन मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका आ जाएगा। फर्दर आप इसको सॉल्व कर लेंगे, अब तो इजी हो गया, तो ये डिवाइड करके आ जाएगा। और यहाँ पे हमें डेसिमल को वन के बाद शिफ्ट करना होता है, तो यहाँ पे जब डेसिमल इधर करेंगे तो यहाँ पे थ्री जो है माइनस थ्री आएगा, तो इसमें से एट में से थ्री माइनस होके कितना आ जाएगा, टेन की पावर फाइव। तो ये हमारा एक पार्ट हो गया electric field जो हमें पहले वाले डायग्राम से निकालना था, तो वो हमने निकाल लिया। अब बात करते हैं इस वाले डायग्राम की। तो चलिए इसको करने के लिए भी इसका भी डायग्राम हम बना लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे जैसे दे रखा था, ये तो बिल्कुल नीचे वाला पार्ट है, ठीक है, अब हमें जो electric field निकालना है वो कहाँ निकालना है, at a Q point. Q point ये रहा, और कितना 15 सेंटीमीटर फ्रॉम द O, ये O से कितनी डिस्टेंस पर है आपका, 15 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे। तो यहाँ पे ये 15 सेंटीमीटर की डिस्टेंस है और यहाँ पे हमें फाइंड करना है electric field. अब देखेंगे तो ये पूरी पोजीशन बन रही है आपकी इक्वेटोरियल की। तो आपने जब डेरिवेशन करा होगा तो आपको पता ही है इक्वेटोरियल की कंडीशन है, और उस केस में फॉर्मूला कितना होता है electric field का, E is equal to one upon four pi epsilon P upon R cube. तो यहाँ पे भी हमारे पास पहले वैल्यू लिख लेते हैं। तो ये वैल्यू क्या है बच्चों, यहाँ पे मैं थोड़ा फास्ट कर देता हूँ क्या कि ये तो हम कर चुके हैं। तो Q हमारे पास गिवन था, उसको कुलाम में, माइक्रो कुलाम में था, कुलाम में करा तो माइनस सिक्स से करा, एम एम ये डिस्टेंस दे रखी थी हमें, और यहाँ पे ये भी कितनी डिस्टेंस में फाइंड करना है, 15 सेंटीमीटर, 10 की पावर माइनस टू आ जाएगा। अब देखिए बच्चों यहाँ पे हम इसको निकालेंगे तो ये बच्चों यहाँ पे जो ये वैल्यू इसकी लगा के अगर हम इसको दोबारा सॉल्व करेंगे तो बहुत टाइम ख़राब हो जाएगा। अब आप एक चीज़ देखिए, जो एक्सियल और इक्वेटोरियल में उसमें केवल इस 2 का अंतर है, यहाँ पे वो 2 नहीं है, तो यानी कि ये वाला जो पार्ट है वो इसका क्या है, जस्ट हाफ हो रहा है। तो अभी हम जो वैल्यू निकाल चुके हैं किसकी, जो एक्सियल की अभी हमने निकाली थी इस केस में, तो उसकी वैल्यू को जस्ट हम क्या कर दें, हाफ। तो ये वैल्यू वैल्यू जो ली है इससे कैलकुलेट नहीं करा है मैंने, ये पिछले वाला जो electric field निकाला था एक्सियल में तो वो वाली वैल्यू ली, और इसका ये क्या है जस्ट हाफ है, तो इसलिए हमने इसको 2 से डिवाइड कर दिया, और 2 से डिवाइड करेंगे तो ये हमारे पास आंसर आ जाएगा 1.3 इंटू टेन की पावर फाइव न्यूटन पर कूलम। और ये यहाँ पे क्या हो गया, सेकंड वाले जो डायग्राम में था कि electric field फाइंड करना था Q पे, तो ये वहाँ पे निकल के आ गया।